जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक मैसेज मेरे पास शेयर हुआ है और ये शेयर हुआ है मध्य प्रदेश से। किसने लिखा है ये? ब्रिगेडियर सतपाल सिंह कन्नौज ने। दोस्तों, ये बता रहे हैं कि OROP 2 में JCOs की पेंशन क्यों नहीं बढ़ी, ऑफिसर्स की पेंशन क्यों बढ़ गई और Equal MSP के बारे में इनका क्या कहना है ये भी हम समझते हैं। JCOs की पेंशन OROP 2 में इसलिए नहीं बढ़ी क्योंकि पहले से JCOs ज्यादा पेंशन ले रहे हैं, यानी इनका कहना है कि JCOs पहले से ही ज्यादा पेंशन ले रहे हैं, इस वजह से OROP 2 में इनकी पेंशन नहीं बढ़ी। दोस्तों, मैं इनसे पूछना चाहूंगा, JCOs पहले से पेंशन ज्यादा कैसे ले रहे हैं? इनकी तो खुद की एवरेज से कम पेंशन आ रही है, तो ज्यादा कैसे ले रहे हैं पेंशन? OROP 1 के अकॉर्डिंग देखें, अगर हम पुरानी पेंशन के अकॉर्डिंग देखें तो एक सूबेदार की दो सौ अट्ठानवे रुपए बढ़ती है मात्र, तो क्या ये ज्यादा पेंशन है? आगे समझते हैं, एवरेज से ज्यादा पेंशन ले रहे हैं JCOs, इस वजह से पेंशन में बढ़ोतरी नहीं होगी। बिल्कुल दोस्तों, मैं इनकी बातों को नहीं मानता। एवरेज से ज्यादा पेंशन ले ही नहीं सकते JCOs पेंशन, जिनकी खुद पेंशन मिनिमम लेवल पे सेट हो। ORs की भी मिनिमम लेवल पे सेट हुई है पेंशन, तो ज्यादा पेंशन कहां से आ गई? आगे समझते हैं, ऑफिसर्स की पेंशन एवरेज से कम है, जिस वजह से उनकी भारी बढ़ोतरी हुई है। यानी इनका कहना है कि OROP 2 में ऑफिसर्स की पेंशन इसलिए बढ़ी क्योंकि इनकी पेंशन एवरेज से कम थी, इस वजह से इनको एवरेज तक लाया गया या फिर मैक्सिमम फायदा दिया गया। बिल्कुल गलत बोला है दोस्तों इन्होंने। ऑफिसर्स की पेंशन ऑलरेडी ही पहली मैक्सिमम से ज्यादा चल रही है, ऑलरेडी ही एवरेज से ज्यादा चल रही है। एवरेज से बिलो तो ऑफिसर्स की पेंशन है ही नहीं। अगर आप पंद्रह पांच सौ उनकी MSP उठा के देख लीजिए, अगर आप उनके पे अलाउंसेस, पे स्केल, बेसिक पे देख लीजिए तो एवरेज से कहीं ज्यादा है। इस वजह से मैक्सिमम फायदा हुआ है यहाँ पे ऑफिसर्स को। तो ये कह रहे हैं कि ऑफिसर्स की एवरेज से कम है पेंशन, इस वजह से इनको भारी बढ़ोतरी हुई है। बिल्कुल नहीं है दोस्तों ऐसा। और आगे क्या लिखा है, आगे भी ऐसा ही होगा, यानी इन्होंने भविष्यवाणी कर दी कि आगे भी ऐसा ही होगा, JCOs को कोई फायदा नहीं होगा, ऑफिसर्स ही ज्यादा ले जाएंगे। आगे क्या लिखा है, MSP इक्वल नहीं होगी, यानी इन्होंने पहले ही भविष्यवाणी कर दी। अभी दिल्ली हाई कोर्ट में केस चल रहा है, लेकिन उन्होंने पहले ही बता दिया कि Equal MSP नहीं होगी, MSP इक्वल नहीं होगी रिकमेंडेशन के आधार पर। ज्यादा से ज्यादा कोर्ट दस पांच सौ या दस आठ सौ कर सकती है OR JCOs की। दोस्तों अभी तक कोई फैसला हुआ नहीं है, ये पहले से ही अंदाजा लगा रहे हैं कि JCOs की Equal MSP नहीं होगी, ORs की Equal MSP नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्या अभी केस फाइनल हो गया दिल्ली हाई कोर्ट में? और क्यों ऐसा कह रहे हैं कि सिर्फ दस पांच सौ और दस आठ सौ ही मिलेगी JCOs की, पंद्रह पांच सौ क्यों नहीं?
दोस्तों, जो केस लड़ रहे हैं Equal MSP का, voice of ex serviceman society के सदस्य वकीलों द्वारा, उनकी भी पंद्रह पाँच सौ की मांग है। तो फिर ये कैसे कह रहे हैं कि दस पाँच सौ और दस आठ सौ ही मिलेगी JCO को? हम सिर्फ हायर साइड पे लेके चल रहे हैं, पंद्रह पाँच सौ की हम डिमांड कर रहे हैं। तो दोस्तों, पहले से ऐसे कहना ये बिल्कुल ठीक नहीं है इन ऑफिसर्स का, और जो भी इन्होंने बात कही है ये सब गलत बात है। ऑफिसर्स की पेंशन इसलिए बढ़ाई गई क्योंकि उनकी एवरेज से कम है, इस वजह से इनको ज़्यादा पेंशन दी गई। बिल्कुल गलत दोस्तों, ऑलरेडी इनकी मैक्सिमम लेवल पे पेंशन है ऑफिसर्स की। अगर आप बात करें किसी की छः हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार की बढ़ोतरी, क्या ये एवरेज से कम की पेंशन है? बिल्कुल नहीं। जो भी नुकसान हुआ वो हुआ JCOs को। और अगर आप इन्हें कह रहे हैं कि पहले से ही ये ज़्यादा ले रहे हैं, ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। पुरानी पेंशन आप उठा के देख लीजिए, आपको खुद पता लग जाएगा कितनी बढ़ोतरी हुई पेंशन में शुरू से लेके आखिरी तक। तो दोस्तों, ये जो भी बात कर रहे हैं ये गलत बात कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। अभी Equal MSP का फैसला हुआ नहीं है, ये पहले से ही बता रहे हैं कि दस पाँच सौ, दस आठ सौ मिलेगी ओ आर जे सी को। क्यों मिलेगी? हम तो पंद्रह पाँच सौ की मांग कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये चीज़ें मैंने आपको समझाई, इसके रिगार्डिंग आप क्या सोचते हैं इस कमेंट को लेके, आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं इनके मैसेज से बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हूँ। आप कहाँ तक सोचते हैं इसको, आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.